लुकडाउन में खनन माफिया सक्रिय हो चुके हैं वहीं पुलिस ने अवैद खनन करने वालों पर फिशी कंजा कसना शुरू कर दिया है आपको बता दे कि पुलिस ने एक जेसेपी वह दो डंपर्स को सील कर दिया है पुलिस द्वारा खनन माफिया को गिरफतार भी किया गय वहीं आपको बता दे कि हर दोई के कच्छोना थाना शेत्र के गाउं बगुआ माउ के निकट पैपसी को कम्तनी के पिछे जेसी पी से खनन कर डंफरों से मिटी उद्योगिक शेत्र संडीला में जाने की सूचना ग्रामिनों द्वारा कोतवाल कच्छोना को दी गई जिस पर क परकत में आया स्थानिय पूलिस ने खनन करते दो डंफर वह एक जेसी पी को पकड़ कर सीज कर दिया खनन करते पकड़े गई चार खरन माफियों को शांती भंक की आशंका में चालान कर उपजीला अधिकारी संडीला की कोट में पेश किया गया एसपी ग्यारंजे सिंग ने बताया कि पकड़े गई दिव्यांश चोरसिया वह राहुल वह पवनकुमार उसके अलावा बबीना अली वह गाजु रोड को हिरासत में ले जिने स्टीम कोट संडीला में पेश कर डंफर वह जेसी वी सीज कर उच अधिकारियों को हमारी से गुजर रहा है और पूरे देश में लोगडाउन चल रहा है वहीं विभागों की सहमती पर देश के प्रदानमंत्री वह मुख्यमंत्री के आदेशों के खुले आम विभाग चंद सिक्कों के लालच में धजियां उड़ा रही हैं सुत्रों की माने तो कच्छोना म अवैत खनन का कारी बदस्तूर है जारी है हर दोई से समधाता शाहिद एली के रिपोर्ट ना थाना शेत में जैसी बी और दो डंपर और चार आदमी वहां पे खांद करते हुए एक शिकायत मिली थी उस शिकायत पे पेप्सी की फैक्टरी उसके पीछे शिकायत मिली थी औ ऐसे ही लेटेश को बहें पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद KBD Banquets Enterprise